सो हे व्हाट्सएप एवरीबॉडी, आप सभी का स्वागत है हमारी आज की नई वीडियो में। मेरा नाम है जगदीश भारके। आज की इस वीडियो में हम आपको एक एंट्री गेट बनेगा, उसके साथ साथ एक गैलरी भी बनने वाली है, वो भी आपको बताने वाले हैं। आप सामने देख सकते हो स्ट्रक्चर कसाने लगे हैं। अभी जो स्ट्रक्चर कस रहा है, मतलब जो ट्रस कसे जा रहे हैं, वो उसके जो अपना गैलरी बन रहा है उसका कस रहा है। जो बारह बाई बारह इसका साइज रहेगा, कितना लाइट लगेगा, क्या प्राइस रेंज में लगा सकते हो, क्या एंट्री गेट का साइज रहेगा, सब कुछ बताऊंगा। तो वीडियो ज़रूर पूरा देखें और भी अदर डिटेल्स के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हो। बाकी देखिए अभी कपड़ा लगाया जा रहा है। कपड़ा देखिए यहाँ पे रोटो कपड़े का यूज़ किया है। हम जी आई तार के थ्रू से कस देते हैं। हम एक स्ट्रक्चर पर आपको कपड़ा लगा कर दिखाएंगे, बाकी सभी कपड़े लगे हुए रेडी में दिखाएंगे, क्योंकि तीन से चार स्ट्रक्चर कसाएंगे, सब पे नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि काफ़ी बड़ा वीडियो हो जाता है। अभी देखिए यहाँ पे एक जो पूरा स्ट्रक्चर है उस पर कपड़ा लगा के आपको दिखा दे रहा है। बाकी और आप डिटेल के साथ ये सीखना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ पे ट्रेनिंग में आ सकते हैं। अगला जो ट्रेनिंग रहेगा पंद्रह फरवरी से रहेगा इस, और भी आगे की ट्रेनिंग के डिटेल के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हो। देखिए कपड़ा लग जाने के बाद इस पर चुन्नी का पट्टा लगा दिया गया है, जो कि रेड और वाइट कॉम्बिनेशन का है। पीछे देखिए एक स्ट्रक्चर पहले ले गए हैं, दूसरा ये है। मैंने बोला था आपको तीन से चार स्ट्रक्चर इसमें लगेंगे बारह बाई बारह के। आप चाहें तो ट्रस को अगर नीचे से लगाते हैं तो उसका तेरह फीट हाइट हो जाएगा। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ता है कितना हाइट पे काम करना है, कितना लंबाई रखना है। अभी देखिए गैलरी छोटा है तो किस हिसाब से गैलरी का जो हाइट है थोड़ा ऊंचा कर दिया गया है, उसकी लंबाई कम कर दी गई है। अभी ऊपर देखिए इस तरीके से सपोर्ट देने लगे हैं इसको। जो हमने पहले स्ट्रक्चर उठा के रखा है उसको पीछे वाले स्ट्रक्चर को इस तरीके से जहाँ भी सपोर्ट मिले रस्सी से कस दिया गया है। देखिए यहाँ पर कस जाने के बाद इसमें ऊपर तरफ दूसरे जो स्ट्रक्चर लेके आए थे उसको सपोर्ट देने के लिए टेंट वाले पाइप को इस पिछले स्ट्रक्चर से आगे की तरफ ले जा रहे हैं। वीडियो को अगर आप थोड़ा सा स्लो करके देखते हैं तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। पहले पीछे वाला स्ट्रक्चर कसा गया, उसके बाद सामने वाला। ये दोनों की साइज सेम है बारह बाई बारह। आप अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना साइज़ का बनाना चाहते हो। आम हमारे द्वारा आपको सिर्फ जानकारी बताई जाती है, आप अपने हिसाब से बना सकते हो। और ये सब सामान ख़रीदना चाहते हो तो आप आज टेंट मॉल का वीडियो देख सकते हैं। और राजस्थान तरफ से हैं तो आप बलोतरा का जो वीडियो है वो देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको दोनों का वीडियो का लिंक मिल जाएगा। टेंट डेकोरेशन का सब कुछ सामान आपको वहाँ पर मिलने वाला है। बाकी देखिए दोनों तरफ पाइप लगाया जाएगा। पाइप जो है पंद्रह फीट का है, इसमें आगे चल के पर्दे भी लगेगा, झूमर भी लगेगा, पर लाइट भी लगेगा। सब कुछ देखने के लिए वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। बाद में आप कमेंट करते हो कि ये चीज़ें नहीं बताई हैं या वो नहीं है, तो ये सब के लिए आप वीडियो थोड़ा सा पूरा देख लीजिए, उसके बाद आपको ईजिली समझ में आएगा। अभी तीसरा स्ट्रक्चर लेके गए हैं, उसको खड़ा किया जा रहा है।
जो गैलरी तैयार हो रहा है। ऐसे भी ओपन गैलरी भी कभी बनाना हो तो इस तरीके से बन जाता है गाइस। देखिए इस तरीके से सपोर्ट देकर पाइप के थ्रू ऊपर सपोर्ट दे दिया जाता है, इससे मतलब पूरा स्ट्रक्चर खड़ा हुआ रहता है। देखिए ऊपर इसको एक लड़के ने ऊपर कस दिया है। उसके बाद अब ये जो अपना एंट्री गेट का स्ट्रक्चर कसने लगे हैं। एंट्री गेट जो रहेगा गाइस चौबीस फीट का रहेगा, बारह बाई चौबीस, बारह बाई चौबीस मतलब कि आपका चौबीस फीट ऊपर से लंबाई रहेगा, नीचे से इसका बारह फीट हाइट रहेगा। दो ट्रस इसमें यूज़ किया है बारह बारह फीट का ऊपर की तरफ और दो नीचे की तरफ। उसके बाद इस पर लाइक अपना जो रोटो का उपड़ा, रोटो का जो कपड़ा है उसका यूज़ किया है, जो कि सामने आप देख सकते हो। इसे आसानी से कसा जा सकता है। लाइक क्लॉथ थोड़ा सा है अपना प्रॉब्लम करता है कसने के लिए, वो भी अच्छा खा, खासा फिनिशिंग देता है। अगर आप कपड़े खरीदना चाहते हो, राजस्थान तरफ से हैं, तो कपड़े का मैन्युफैक्चरिंग का वीडियो भी हमारे चैनल पर है कि किस तरीके से कपड़ा बनता है। भैया का खुद का मैन्युफैक्चरिंग है जिसमें आपको कपड़े की मिल में लेके गया था, वो वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। राजस्थान बलोतरा का, आप वहाँ से भी कपड़े खरीद सकते हो अच्छा खासा क्वान्टिटी में, क्योंकि उनका खुद का मैन्युफैक्चरिंग है तो कम से कम रेट में आपको मिलेगा गाइस। अभी देखिए हमने पर्दे का यूज़ किया है इसको पैक करने के लिए। पर्दा यहाँ पे कसने लगे हैं। पर्दा जो है नॉर्मली पंद्रह बाई पंद्रह का रहता है, आपके ऊपर डिपेंड करता है और आप किस तरीके का कस्टमाइज़ कराना चाहते हो। Tent की जो शॉप रहती है वहाँ पे कस्टमाइज़ भी किया जा सकता है। और हमारे चैनल पर भी इसका वीडियो है किस तरीके से पर्दे को बना के तैयार किया जाता है, आप वो बनाना सीख सकते हैं। आप थोड़ा सा नॉलेज भी ले सकते हैं, वो वीडियो भी देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक मिल जाएगा गाइस। साइड से पर्दा लगने पर पूरा गैलरी पैक हो जाएगा गाइस। पर्दे जो है नॉर्मली पंद्रह बाई पंद्रह के आप यूज़ कर सकते हो, बाकी आप अपने हिसाब से भी कस्टमाइज़ करा सकते हैं। अभी हम देखिए इस तरीके से लगाने लगे हैं। बाकी आप लोग अगर ट्रेनिंग में आना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ ट्रेनिंग में मतलब कि आप ये काम सीखना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, तो आप हमारे यहाँ पे आके ये काम सीख सकते हैं। देखिए यहाँ पर पर्दे को कसा जा रहा है। ये जो स्ट्रक्चर है जो मैंने आपको बताया था, एंट्री गेट भी साथ में बन रहा है, तो उसमें कसने कस दिया गया है पर्दा पीछे की तरफ। देखिए इस तरीके से कस जाने के बाद इसमें पूरा बैकड्रॉप में पीछे लग जाएगा और आगे का जो हिस्सा रहेगा वो अलग से तैयार किया जाएगा, उस पर फूल फ्लावर लगेगा, साइड से अलग बीम लगाया जाएगा, वो भी आपको आगे बताएंगे, तो वीडियो पूरा देखते रहिएगा। और किसी भी तरीके का कोई स्टेज का वीडियो चाहिए आपको, गैलरी का, मंडप का न्यू वीडियो चाहिए तो उसके लिए कमेंट कीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आते हैं तो हम अच्छे से अच्छा डिटेल वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। ये जो स्ट्रक्चर है सामने वाला है, इसको भी सेम साइज रहेगा बारह बाई बारह। इसके बाद इसमें फॉर्म लगा दिया जा रहा है। ये फॉर्म जनरली आप चाहें तो किसी भी फर्नीचर की दुकान से ले सकते हैं, टेंट शॉप ले सकते हैं, या अपना गद्दे के लिए यूज़ किया जाता है वही फॉर्म लिया है। आपको नॉर्मली चार पाँच सौ रुपये का मिल जाता है। मेपल पत्ता आप सामने देख रहे हैं, इसमें लगाने लगे। आप चाहें तो फ्लावर का चेन भी लगा सकते हो। फ्लावर चेन का डिटेल वीडियो यूट्यूब पर हमारे चैनल पर है, प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में लिंक मिल जाएगा। बाकी देखिए अभी फ्लावर का यूज़ किया जा रहा है, जो अपना मेपल पत्ता उसको लगाएंगे।
आप चाहें तो इसका डबल कॉम्बिनेशन भी कर सकते हैं, दूसरे कलर का कॉम्बिनेशन के साथ भी इसका यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लुक आता है इसको देखने में भी। अभी सामने देखिए, इसमें पूरा जो वाइट था उसके साथ ये ग्रीन वाला में पत्ता यूज़ करने लगे हैं। आप अपने हिसाब से कोई भी फ्लावर लगा सकते हैं, हम आपको सिर्फ बताते हैं, समझाते हैं। देखिए ये सब कंप्लीट हो जाने के बाद इसको किस तरीके से खड़ा किया जाएगा। इस तरीके से इसको खड़ा करने के बाद ऊपर किस तरीके से सपोर्ट दिया जाएगा वो भी आपको मैं आगे बताऊंगा। वीडियो पूरा देखिए। साइड में दो बीम आपको नज़र आ रहे होंगे नीचे रखे, जिस पे कपड़ा लगे हुए हैं, वो साइड से इसमें कस जाएंगे। इसको काफ़ी ज़्यादा हैवी हो जाता है। अच्छी तरीके से सावधानी से काम कीजिए, इसे पकड़ के रखिए जब तक ये ऊपर सपोर्ट नहीं डलता है। ये देखिए उस साइड का सपोर्ट डलने के बाद इस साइड भी सेम सपोर्ट डल रहा है। आप सामने भी देख सकते हो दोनों तरफ इसमें सपोर्ट लगेगा। जो गेट है उसमें दोनों तरफ सपोर्ट लगता है, मतलब कि ऊपर भी कसेगा। इसके बाद इसके ऊपर सीलिंग भी बनता है, ये सब काम भी होते हैं। इसको अच्छी तरीके से कसा जाता है गाइस। दोनों तरफ कस जाने के बाद इस पर सीलिंग बनाया जा सकता है। आप चाहें तो ऊपर भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं जाता है इसमें। लेकिन आपको इसमें कसने के लिए अच्छे से अच्छा कपड़ा यूज़ करना है जिससे कोई परेशानी ना जाए। अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो गाइस लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। और जो काम सीखना चाहते हैं अपने दोस्त यार, उन लोगों को ज़रूर शेयर कीजिए जिससे कि उनको आसानी हो। आपके यहाँ पे जो वर्कर काम करते हैं उनको भी थोड़ा सा समझ में आए, तो उन लोगों को भी आप अपना वीडियो, जो आप हमारा वीडियो है, ज़रूर सेंड कीजिए जिससे उनको आसानी हो कुछ चीज़ें समझने में। ऐसा कुछ बहुत चीज़ें रहती हैं जो आपको ईजिली समझ में आ जाती हैं, तो ज़रूर उनको लोगों को भी सेंड कीजिए। देखिए वहाँ पे कंप्लीट होने के बाद इसमें पूरा झूमर लगा दिया जाता है। झूमर भी आप सामने देख सकते हो। इसमें अभी देखिए एंट्री गेट के और जो गैलरी में झूमर लगने लगे हैं। इसका जो झूमर है इटालियन झूमर है गाइस, आप सामने देख सकते हो। ये आपको आठ से दस हज़ार रुपये की रेंज में दिल्ली में मिल जाएगा गाइस। बाकी आपको हम दिखा देते हैं किस तरीके का नाइट में लगने वाला है। अगर ये आप लगाते हैं तो तीस से चालीस हज़ार रुपये इसका चार्ज कर सकते हैं एंट्री गेट का और गैलरी का। छोटा सा गैलरी और छोटा सा अपना एंट्री गेट बनाया गया है। इसमें पाल लाइट की अगर बात करें तो तीस पाल लाइट लग जाएगा गाइस। कुछ इस तरीके से पूरा सेटअप बन के तैयार हुआ। और भी डिटेल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस, और वीडियो लाइक कीजिएगा और चैनल पर पहली बार ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपको किसी नई वीडियो के साथ।